Hello everyone, welcome back in our YouTube channel exam informer Nitesh. आज मैं आप सभी लोगों के लिए Case Study नंबर फाइव लेके आ चुका हूं, जिसमें आज मैं आप सभी लोगों को कवर करवाऊंगा folk dance of Arunachal Pradesh. And मैं आप सभी लोगों को एक बार और बता दूं, इससे पहले हमारी चार Case Study हो चुकी है, असम, उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल एंड केरला। ये चारों Case Study की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, आप लोग वहां से जाकर इसको देख सकते हैं। जैसे ही ये Case Study कंप्लीट होगा, वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक दिया हुआ है आप लोगों को वहां पर एक पीडीएफ मिल जाएगा जो कि बाइलिंगुअल रहेगा। आप लोगों के कहने मैंने सारे पीडीएफ बाइलिंगुअल बनवाए हैं, वो हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा। और एक बात और आप सभी लोगों के लिए, अगर आप सभी लोगों को क्लासेस खोजने में प्रॉब्लम हो रहा है तो आप लोग यहाँ पर अगर क्लिक कीजिएगा पीडीएफ के ऊपर जाकर, तो आप लोग डायरेक्ट यूट्यूब पर जाके क्लास को कर सकते हैं। यहाँ पर यूट्यूब पर सर्च कीजिएगा folk dance by Nitesh sir, तो वहाँ से भी आप लोग इस क्लासेस को कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आज हम लोग कवर करने जा रहे हैं folk dance of Uttar Arunachal Pradesh. ठीक है, सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं arunachalpradesh की। तो आप लोग देख सकते हैं ये रहा हमारा इंडिया का मैप और यहाँ पर है arunachalpradesh। जब भी हम लोग arunachalpradesh की बात करते हैं तो वहाँ के कल्चर, वहाँ के लाइफ स्टाइल के बारे में बात करते हैं, क्योंकि वहाँ का अगर कल्चर देखें तो बहुत अच्छा है। डोमिनेटेड कलरफुल फेस्टिवल लाइक है वहाँ पर। एक तो जो वहाँ पर मेन स्टाइल है वो पूरी खेती एग्रीकल्चर पर डिपेंड करती है, इसलिए जो वहाँ पर जो पीपल्स रहते हैं वो जनरेटी, जनरली जो है कि सेलिब्रेट करते हैं अपने फेस्टिवल को as a almighty of giving them good harvesting, यानी कि खुशी के कारण जो उनकी जो हार्वेस्टिंग होती है उस पर वो लोग इस पर वेरियस ट्रेवल्स हैं यहाँ पर और अलग-अलग वो लोग काम करते हैं। चलिए हम लोग बात कर लेते हैं कि arunachalpradesh में टोटल कितने डांस हैं। तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, टेबल बता देता हूं आप सभी लोगों को। फर्स्ट नंबर पर आता है अजी लम्हू, फिर चलो, वांछो, पासी कोकिंग, पोंग, पोपिर, बारदोछाम, बुइया, रेखामपाड़ा, lion and peacock and last है तापू। ये इलेवन डांसेस है जो कि आज हम लोग इसमें कवर करेंगे। सबसे फर्स्ट नंबर पर आता है वो है आप सभी लोगों का अजी लम्हू। अजी लम्हू डांस जो है कि it is the most popular folk dance in Arunachal Pradesh. ये बहुत फेमस है कहाँ पर, arunachalpradesh में। And is practised by Tawang Mopa tribe, यानी कि जो वहाँ पर जो तवांग्स मोपा ट्राइब्स के जो जनजाति के जो लोग होते हैं वो लोग स्पेशली इस डांस को परफॉर्म करते हैं। The dance is much like the Hindu epic Ramayana. ये जो डांस है हिंदू के रामायण में जो हम लोग का जो रामायण होता है उसके बेसिस पर ये होता है। It is a religious dance drama. ये एक पूरा रिलीजियस डांस ड्रामा यानी कि धार्मिक ड्रामा टाइप होता है, धार्मिक डांस टाइप होता है। फुल ऑफ द एंटरटेनमेंट, इसमें मज़ा आता है, मतलब जो व्यक्ति इसको देखता है उससे अंदर से स्नेह प्रेम अच्छा लगता है। ठीक है, यानी कि जब भी हम लोग कोई भी रामायण वगैरह या नाटक वगैरह देखते हैं तो हमारे दिल से यानी कि अंदर से आवाज़ आती है, अच्छा महसूस होता है हमें। वैसे ही उसको देखते हैं तो एंटरटेनमेंट यानी खुशी मिलती है हमें देखकर। ठीक है, the Aji Lamhu dance of Arunachal Pradesh mainly have five character, यानी कि जब भी वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो यहाँ पर कितने डांसर्स रहते हैं, तो फाइव डांसर्स रहते हैं। ठीक है, कुछ ऐसे वो लोग देखते हैं, आप लोग यहाँ पर इस फिगर में देख सकते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है चलो।
The Cholo Loku festival is celebrated with Cholo dance in Arunachal Pradesh, यानी कि चोलो लोकू फेस्टिवल के दिन जो है कि चोलो डांस को किया जाता है, ठीक है। People eagerly waited for the Cholo Loku festival, यानी कि जो वहाँ के जो लोग होते हैं चोलो लोकू फेस्टिवल का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि उन्हें पता है जब ये फेस्टिवल आएगा उस दिन ये डांस हम लोग परफॉर्म करेंगे। It take place every year in October and November, यानी कि ये जो अक्टूबर और नवंबर के महीने में हर साल आता है। It is celebrated very gradually before harvesting paddy in Arunachal Pradesh, ठीक है, बाय नॉक्ट ट्राइब, यानी कि ये जो है कि धान की कटाई के पहले बहुत भव्य रूप में मनाया जाता है, ठीक है। और इसे कौन सी ट्राइब यानी कौन सी जनजाति मनाती है, तो इसको नॉक्ट जनजाति इसे मनाती है। तो आप लोग से क्वेश्चन पूछा जा, जा सकता है कि जो चलो डांस है इसे कौन सी जनजाति मनाती है, तो हम लोग बोलेंगे नॉक्ट ट्राइब इसे ग्रेजुअली ज़्यादा मनाती है। The celebration refers to the farewell of the past season, यानी कि इस फेस्टिवल को ये भी कहा जाता है जो इससे पहले खेती हुई है उसके फेयरवेल पे हम लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। People of all ages are open to the Cholo dance of Arunachal Pradesh, यानी कि इस डांस को अरुणाचल प्रदेश के सभी एज ग्रुप के लड़के लड़कियां बूढ़े व्यक्ति सभी लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। The dance to the beat of drum and people song, ये जो है कि वो लोग ड्रम के थाप पर और जो है कि जो लोग गाना गाते हैं उस पर वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। आप लोग इस पिक्चर को देख सकते हैं, कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं, ठीक है। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Wancho. The Wancho tribe perform the Wancho dance of Arunachal Pradesh, यानी कि अरुणाचल प्रदेश की जो वांचो ट्राइब है वो वांचो डांस को परफॉर्म करती है। आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है वांचो डांस को कौन सी जनजाति डांस परफॉर्म करती है, तो आप लोग डायरेक्ट बोलना है वांचो डांस को कौन सी जनजाति करती है, तो वो है वांचो, ठीक है। It is performed for national purpose, they wear TraditionalDance and custom. ये लोग जो है कि अपने खुशी के पर्पस के लिए वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं और वो लोग इस डांस में जो है कि ट्रेडिशनल कपड़े पहने हुए रहते हैं। It is performed by both male and female member of the tribe, यानी कि वो लोग इस जो जनजाति के जो रहते हैं वांचो जनजाति के, वो लोग इसमें महिला और पुरुष दोनों इस डांस को परफॉर्म करते हैं। The men's dancer with decorated basket for caning hanging around their breast, यानी कि कमर पर वो लोग एक टोकरी रखे हुए रहते हैं। The men carry swords in their right hand while dancing, और जब पुरुष डांस करते रहते हैं तो वो लोग अपने राइट हैंड में तलवार लिए रहते हैं। दे डांस इन ग्रुप, वो लोग डांस में ग्रुप कर डांस मतलब ग्रुप में डांस करते हैं। पहले जो है कि मेन परफॉर्म करता है, किसके जो सॉन्ग गाना चलते रहता है, जो मतलब जो गाना गाते हैं उनके बीट पे पहले लड़के डांस करते हैं और वो लोग जो है कि गाने के थ्रू ही एक मैसेज कन्वे करते हैं, क्योंकि जब मेन डांस कर लेते हैं उसके बाद जो है कि वुमन जो है कि उनके बीट पर रिप्लाई देने के लिए फिर वुमन डांस करती है और वो लोग जो है कि इसी रिपीटेशन को कन्वे करते हुए डांस करते हैं। Women dance in two straight line while men dance in circle. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं, जो वुमन रहते हैं वो लोग स्ट्रेट लाइन में डांस करते हैं, ठीक है, बट जो मेन होते हैं वो लोग सर्कल में डांस करते हैं। आप लोग देख सकते हैं इनके हाथ में तलवार या फिर बंदूक है, ठीक है। अब हम लोग आगे बात करते हैं, जो आप सब लोग ये देख सकते हैं, आप लोग फीमेल स्ट्रेट लाइन में डांस कर रही हैं, बट यहाँ पर जो मेल हैं वो लोग एक सर्कल में डांस कर रहे हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है पासी कोंगकी, पासी कोंगकी, ठीक है। The popular folk dance of Arunachal Pradesh, ये एक पॉपुलर फोक डांस है कहाँ का? अरुणाचल प्रदेश का। Pasi Kongki is a celebrated of tribe called Adi, यानी कि वहाँ पर जो अडी ट्राइब है, अडी ट्राइब्स के लोग यानी कि अडी के जो जनजाति है वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। The dance is performed to narrate the social work that the Pasi has done, यानी कि जो वहाँ के जो पासी लोग रहते हैं वो लोग जो डिस वो लोग जो काम करते हैं उसको नरेट करने के लिए वो लोग जो है कि इस डांस को परफॉर्म करते हैं। It is indeed a unique representation for the rich culture and beliefs the Adi tribe of Arunachal Pradesh. और वो लोग इस डांस से ये शो करते हैं या फिर ये प-, ये जब वो परफॉर्म करते हैं तो ये शो होता है कि जो वहाँ पर रिच कल्चर है, जो सबसे ज़्यादा जो रिच कल्चर है वो रहता है आदि ग्रुप का रहता है, जो अरुणाचल प्रदेश में पाए जाते हैं। कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं, आप लोग इस फिगर में देख सकते हैं। नेक्स्ट डांस है आप सभी लोगों का Pong. Pong folk dance is the popular dance of Arunachal Pradesh. ये भी एक पॉपुलर डांस है कहाँ का? अरुणाचल प्रदेश का। बहुत सारे क्वेश्चन इससे पूछे गए हैं। It belong to the Adi tribe. देख सकते हैं आप लोग आदि ट्राइब से बहुत सारे क्वेश्चन पूछते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन आता है, tick the correct answer which followed by Adi groups, ठीक है। This tribe is known for many of traditional folk dance. देख लीजिए यहाँ पर लाइन भी है, ये जो ट्राइब है बहुत सारे ट्रेडिशनल फोक डांस से पॉपुलर है, ठीक है। Pong dance is important religious celebration of the Adi tribe. और जो पोंग डांस जो है सबसे इम्पोर्टेंट रिलीजियस सेलिब्रेशन है किसका? आदि ट्राइब का। और कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पर। इसके बाद है नेक्स्ट डांस आप सभी लोगों का, वो है Popir. Popir is the one of the famous dance performed in the state of Arunachal Pradesh. यानी कि जो ये पोपी है ये एक पॉपुलर फोक डांस है जो कि कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में। This dance mainly comes from the Adi tribes and it's mainly performed by young girl wearing white dress and elaborate heads gears. यानी कि आप सभी लोग देख सकते हैं जो वहाँ की जो यंग गर्ल है वो लोग वाइट ड्रेस पहन के अपने सिर को ढक करके इस डांस को परफॉर्म करते हैं। और ये जो डांस है इसको जो है कि आदि ग्रुप के यानी कि आदि ट्राइब के जो मेंबर रहते हैं वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। This dance is majorly performed in the Garos area of Arunachal Pradesh. यानी कि जो गेरो एरिया होता है उस एरिया में आदि ट्राइब के लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Bardo Chham. Bardo Chham is a folk dance traditionally to the Himalaya Buddhist tribe of Arunachal Pradesh. यानी कि जो अरुणाचल प्रदेश में हिमालयन में जो बुद्धिस्ट ट्राइब्स के जो लोग रहते हैं वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। Here in Bardo means the limbo between the death and rebirth in Tibet Buddhism. यानी कि उनका कहना ये है, यहाँ यहाँ मतलब वहाँ के जो तिब्बती के जो बौद्ध धर्म के जो बोड़ो का जो अर्थ होता है, बोड़ो बोड़ो का जो अर्थ है उसका यह मतलब है कि मृत्यु और पुनर्जन्म के बीच का जो संबंध होता है, यानी कि डेथ और रिबर्थ के बीच का जो पुनर्जन्म का जो संबंध होता है, जैसे कि तिब्बती बुक ऑफ डेड के तहत एक बुक है जिसका नाम है तिब्बती बुक ऑफ डेड, उसके तहत ऐसा माना जाता है कि जबकि जो छम जात होते हैं, छम का अर्थ यही होता है मनोपा, ठीक है, मोनपा भाषा के नृत्य होता है, ठीक है। बर्दो छाम का यही मतलब है कि बुराई पर अच्छाई की जीत की कहानी पर आधारित है। जो बर्दो छाम है यही है कि जो बुराई पर जीत की अच्छाई होना, यानी कि जो मान लो कि कोई भी व्यक्ति अगर बुरे काम कर रहा है और कोई व्यक्ति अच्छे काम कर रहा है और जो अच्छे काम कर रहा है वो ही जीत रहा है, तो बुराई पर अच्छे काम की जीत होना उसी कहानी पर आधारित है क्या, बर्दोछाम डांस, ठीक है। जो स्थानीय मान्यताओं के अनुसार माना जाता है कि जो आदमी रहता है, आदमी के जो अंदर अच्छाई और बुराई दोनों मौजूद है। मान लो कि अब कोई भी हम लोग कुछ भी काम करते हैं तो हम लोग के माइंड में दोनों वर्ड आता है, एक तो निगेटिव और एक पॉजिटिव, जिससे माना जाता है कि हमारे अंदर जो है कि नकारात्मक शक्ति भी है और अच्छी शक्ति भी है, ठीक है। नृत्यों पारंपरिक लड़कियों के मुखौटों के उपयोग में चित्रित किया जाता है जो विभिन्न जानवरों और पत्थरों का प्रतिनिधित्व करते हैं। यानी कि जब वो लोग डांस करते हैं तो जनरली लड़कियां जो है कि अलग-अलग मुखौटा पहनती है जो कि पूरा डिजाइनेबल रहता है और डिजाइन पर जो है कि अलग-अलग जानवरों का फोटो होता है और कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Buiya. Buiya dance is one of the most popular dances Arunachal Pradesh. ये बहुत पॉपुलर डांस है कहाँ का, अरुणाचल प्रदेश का। People perform this dance at all tribe function is practised by tribe Digaru Mishings. ये किस ट्राइब के लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं, किस टाइप के जो लोग हैं वो लोग पहले इस डांस को परफॉर्म करते हैं, उसका नाम है दिगारू मिसहिम्स। और अब जो है कि सभी ट्राइब के लोग अपने अपने फेस्टिवल पर, फंक्शन पर इस डांस को परफॉर्म करते हैं जिसका नाम है बुइया।
Everyone in the family और close relative perform this folk dance of Arunachal Pradesh. यानी कि जितने भी हमारे घर के फैमिली मेम्बर है या फिर हमारा जो क्लोज रिलेटिव है वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। People consider Buiya as a joyful dance that can bond people. यानी कि वो लोग ऐसा मानते हैं कि ये अच्छा है और ये जब हम लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो हमारे फैमिली के बीच में एक बॉन्ड कनेक्ट होता है। फेस्टिवल लाइक तनुया, तजुम्प और Duiya are celebrated with this folk dance. People of different ages perform Duiya dance to the beats of song, beats of the gong and drum. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं वहाँ पर इस डांस को सभी उम्र के लोग कर सकते हैं और जो है कि तनु त-, तनुया और तजुम्पा, आ, फेस्टिवल पर इस डांस को परफॉर्म किया जाता है, ठीक है। People perform it in their tribe cloth along with beautiful pieces of jewellery around it and wrist to the neck. यानी कि जब वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं तो उनके गले में अलग ज्वेलरी रहती है, उनकी कमर पर अलग ज्वेलरी रहती है और कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है Rekham Pada. Rekham Pada is the folk dance popular in Arunachal Pradesh. और जो है कि जो रेखम पाड़ा डांस है ये पॉपुलर है कहाँ पर? अरुणाचल प्रदेश में। It is the one of the main dance forms of Nyishi tribe. जो निशी ट्राइब का जो है कि मेन डांस यही होता है, ठीक है। Both men and women practice in this dance. Rekham Pada is accompanied by the song और which is sung normally in chorus. देखो अब मैं आप सभी लोगों को बता दूं इसमें जो है कि मेन और वुमन दोनों इस डांस को परफॉर्म करते हैं और वो लोग जो रेखम पाड़ा जो है कि एक गाने पर निर्धारित है जिसको गाया, गाया जाता है किसके द्वारा? चोरुस के द्वारा। This the tribe members dance Rekham Pada और important rituals during festival and also for recession occasionally. यानी कि वो लोग इस डांस को, अ, बेसिकली जो है कि किसी फेस्टिवल या फिर किसी फंक्शन पर वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं, आप लोग इस पिक्चर में देख सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, जो आप सभी लोगों का नेक्स्ट डांस है वो है लायन एंड पीकॉक, ठीक है। The lion and peacock is, uh, also performed by Mo-, uh, Monpa tribe in done in two group. Each group have one drummer. The dance wear mask of lion and cock head and imitate the animal. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं जो लायन एंड पीकॉक डांस है ये परफॉर्म किया जाता है किसके ट्राइब के द्वारा? मोन्टा जनजाति के द्वारा इस डांस को परफॉर्म किया जाता है और इस डांस को दो ग्रुप में किया जाता है। हर ग्रुप जो होता है उसका एक ड्रमर होता है और जो डांसर्स होते हैं क्या वियर किए रहते हैं? लायन के मास्क और कॉक, कोक के हेड, ठीक है, जो कि एक जानवर की तरह दिखते हैं। Instrument like cymbals and, uh, gongs are used in it. और इसमें कौन से इंस्ट्रूमेंट यूज किए जाते हैं तो वो होता है सिम्बल्स और गोंग।
are used in Buiya dance of Arunachal Pradesh is magnificent and it create a carnival like atmosphere. यानी कि मैं आप सभी लोगों को बता दूं ये जो है कि कार्निवल जैसा माहौल बनाता है, ठीक है। और आप लोग देख सकते हैं कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। देखो इसके सिर में जो है कि एक मुखौटा टाइप है जो कि पीकॉक का है, ठीक है, देख सकते हैं आप लोग। और कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। नेक्स्ट डांस है आप सभी लोगों का वो है टापू, और ये लास्ट डांस है, ठीक है। The Tapu is a war dance of Adis that was recently given the nation spotlight when Tapu performed from Arunachal Pradesh participated in the national parade held at Rajpath, Delhi on the auspicious occasion of Republic Day of India 2022। Tapu take place during the festival of Unying Aren. यानी कि जो टापू आदि के जो लोग होते हैं उनका यह एक युद्ध नृत्य है, यानी कि वॉर वाला डांस है, जिसे जो है कि हाल ही में राष्ट्र सुर्खियों में लाया गया है। अरुणाचल प्रदेश में जो है कि टापू कलाकारों ने जो है कि भारत के गणतंत्र दिवस 2022 में शुभ अवसर पर राजपथ दिल्ली में आयोजित राष्ट्रीय परेड में भाग लिया था। उन्होंने जो है कि राष्ट्रीय परेड जो होता है रिपब्लिक डे पर, उस दिन उन्होंने ये भाग लिया था और जो उस दिन जो है कि इसको ऐड कर लिया गया है, ठीक है। टापू उन्निंग अरम के त्यौहार के दौरान होता है और जो टापू जो डांस है वो उनिंग अरन के त्यौहार के दौरान ये डांस को किया जाता है। कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। वॉर डांस रिलेटेड है, उनके हाथ में तलवार रहता है और देख सकते हैं आप लोग कुछ ऐसे वो लोग इस डांस को परफॉर्म करते हैं। तो मैं आ, तो मैं आप सभी लोगों को बता दूं, मैंने आप सभी लोगों को आज अरुणाचल प्रदेश का पूरा डांस कवर करवा दिया है एंड आप सभी लोगों को ये सीज़न बहुत अच्छा लगा होगा। Thanks for watching. And आप लोग टेंशन बिल्कुल भी ना लें, डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, आप लोग वहां पर जाके टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां से आप सभी लोगों का पीडीएफ मिल जाएगा। और आज का ये सेशन लेंदी इसके लिए क्योंकि जो है कि बहुत सारे डांसेस है, ग्यारह डांसेस कवर करवाए हैं मैंने और उसके बिहाफ पर जितने भी पॉइंट्स हैं मैंने सभी करवा दी हैं। अगर आप सभी लोग याद कर लेते हैं तो आप सभी लोगों को एक भी एग्जाम में क्वेश्चन नहीं छूटेगा, ठीक है। बेसिकली टेलीग्राम पर आप लोग को सर्च करना है क्या, examinformernitesh, आप लोग का अपना चैनल आ जाएगा, वहाँ पर आप लोग जाके पीडीएफ ये डाउनलोड कर लीजिएगा और वहाँ से आप लोग सारे क्लास को कवर कर लीजिए, या फिर आप लोग यूट्यूब पर भी सर्च कीजिएगा तो वहाँ पर हम मिल जाएंगे।